बोलिये करुडा के सागर बुद्ध भगवान कीजै छत्रपती साहु महाराज कीजै बोलिये जगत गुरु शंत सिरो मडी रविदास कीजै ज्यान की देवी शावित्री बाई फूले कीजै ज्योतिबा फूले नरायडा गुरु पिरियार कीजै मोरे बंस के दशो महाराज कीजै बोलिये हिरण कश्यप बली बिरोचन महाराज कीजै मान्यवर कांसी राम वो सभी मूल निवासियों कीजै इन शभी को दिल में रख कर संबिधान का निर्मार करने वाले बिश्वरत्न बोधिसत्व बाबा साहब डाक्टर भीम राव अंबेड कर कीजै नमो तश भगवतो रहतो शम्मा संबुधश मैं शिव कुमर सागर शभी धम प्रीम्यों को नम भुद्धाय जैविम ये जो वाक्या मैं गाने जा रहा हूँ यह कालपलिक ने पुर्ल रूप से शद्यव प्रमारित है इसी तमाम पुस्तकों का अध्यन कर आदरडिय इश्वर सिंग्जी ने शब्द दिया है यह उस समय की घटना है जब हमारे देश में समता, स्वतंत्रता, बंधुत्त की भुवना रहा करती थी कोई जाती पाती, भेद भाव, उच नीच, बड़ा छोटा नहीं था सब समान थे और आपस में मिल जुल कर रहा करते थे सोचो, सोचो, कल्पना करो कैसा रहा होगा वो दिशी यहां के मोल्लिवाशी राजा महाराजा हुआ करते थे महाराज हिरण कश्यप, महाराज बली, महाराज बिरोचन, चंद्रगुप्त मौर, एवं शम्राट असोप सहित, मौर्य बंस के दसो महाराज परन्तु हमारे देश पर मध एसिया से आए हुए आरियों का आक्रमण होता है सभी मौल लिवाशी राजा महाराजाओं को साथ लाए हुए मदीरा बिला बिला कर छल कपट से मार कर उन्हें दानव राक्षस नाम दे दिया जाता है और मारने वाले को खुद को भगवान का और दार बता दिया जाता है और सभी मौल लिवाशीयों को बंदी बना कर चार वर्ड ब्रामः छत्री बैश्य सुद्र तथा छे हजार साथ सो तैलिस जातियों में बाट देते हैं तथा अपनी गुलामी करने हेतू कारे बाट देतें जैसे नाई हमारी हजामत करेगा धोबी कपडात होएगा अहिर हमें दूद घी देगा कोईरी हमें सबजी उगा कर देगा चमार चम्रा छिलकर जूते बनाएगा गणेरी भेड से उन कंबल देगा कहार पानी भरेगा कोहार खाडा बनाएगा लोहार कुरसी मेज बना कर देगा इत्याती इत्याती कारे बाट देते हैं छूआ छूत की भावना चरम सीमा पर पहुँच जाती है सुद्रों की उपर कहर ढाये जाती है उसी सबर 14 अप्रेल 1891 को मध्य प्रदेश इंदोर के महुच्छावनी में पिता राम जी राव के यहां माता भीमा बाई की गोद में एक अदभुत बालक का जन्म होता है बालक भड़ा होता है इश्कूल जाता है तो देखता है छूआ जोँज गुलामी, अस्प्रिस्यता, पाखंड, प्रमजाल में हमारा समाज जकरा हुआ है यह देख बालक को गश्ट हुआ और समाज को गुलामी की जन्जीरों से छोडाने की गसम खा लेता है और अंदोलन छेड देता है समय गुजरता गया बालक को इश्कूल के बाहर पढ़ना पढ़ा पर संघर्स करना नहीं छोडा बालक की साधी हो गई पर संघर्स करना नहीं छोडा बालक के बाल बच्चे हो गए पर संघर्स करना नहीं छोडा बालक को पढ़ने विदेश जाना पड़ा परसंघर्ष करना नहीं छोड़ा बालक के बच्चे की मृत्यु हो गई परसंघर्ष करना नहीं छोड़ा बालक के पत्नी की भी मृत्यु हो गई परसंघर्ष करना नहीं छोड़ा वो बालक अमेरिका के कोलंबिया लंदन के यूनाइटेड किंगडम जर्मनी के वान विश्यक्रिस द्यालेओं से 6 विशाय से एमे, एमेस्ची, एमफिल, पीएश्टी, डीएस्टी, डीलीड, बार एटला, यललबी करबायरिष्टर बने उस वालक का नाम था शंबिधान निर्माता, विश्वरत्न, बोधिशत्व, बाबा साहब, डाक्टर, भीम राओ, अमबेड कर जगत में कैसे हुआ महान, महुनगर इंदार में जन्मा, एक दलित इनसान जगत में कैसे हुआ महान फिर बाबा साहब का बच्पन पहुत ही कष्ट दाया कुजरता है अच्छूत में बच्पन पीते, पढ़ते जखमों को सीके कहीं पानी नहीं मिलता, गला पानी भीन सूखे मदर्सा पढ़ने जाते, सब छुआ छूत मनाते बैठ के बाहर सोचो, कैसे वो ध्यान लगाते सब को समान बनाने का था, सब को समान बनाने का था दिल में भरा तू भान, जगत में कैसे हुआ महान बाबा साहब को इश्कुल के बाहर बैठने दिया जाता था प्यास लगने पर पानी नहीं दिया जाता था पर साहब पढ़ते रहे, फिर बाबा साहब की शादी रमावाई से हो जाती है बाल बच्चे हो जाते हैं, बाबा साहब संघर्ष करते हैं एक बार बच्चे को डवल निमोनिया हो जाता है और बच्चा बिमार पढ़ जाता है बाबा साहब को खत मिलता है, खत में क्या लिखा होता है पेटे का स्वास्त है गडबर, सहब तुम जल दी आओ पास पैसे नहीं मेरे आके इलाज कराओ पास पैसे नहीं मेरे आके इलाज कराओ पर बाबा सहब क्या करते हैं? तार जब फिर से आया संदे सागम भीर पाया घर पी तब पहुचे सागो आख से आशू आया घर पी चब पहुचे सागो आख से आशू आया रवा सहब ज है चोखट लांगते हैं क्या देखते हैं? धन के अभाव मेरा जिरतन दवावा य भाव मेरा जिरतन छोड़ चुका था प्रान जगत में कैसे हुआ मान बाबा सहब जिस बेटे को कहते थे तु मेरा सेर है तु मेरा पिये है तु बड़ा होकर तु मेरा एक बहुत बड़ा काम करना है वही बेटा आज चलवा सहब बाबा सहब बेटे की लाज को वही छोड़ पत्नी रमाबाई से कहते हैं रामू मैं जा रहा हूँ या सुन गाउवाले बोल पड़ते हैं अम बेड़कर तु कैसा बाब है बेटा दवा के अभाव में चिलाता रहा छटपटाता रहा तुम्हारा नाम ले लेकर एक एक साथ गिनता रहा तुम नहीं आये और आज आये भी तुम मरने के बाद वो भी बिना अंतिम संस्कार किये जा रहे हो मेरी है क्या मजबूरी ऐसे कैसे मैं बताऊं मेरा जाना है जरूरी कैसे सब को समझाऊं मेरा जाना है जरूरी कैसे सब को समझाऊं दिल में मेरे कसक है कास थोड़ा पहले आते कम से कम लाल से अपने बात दो ही कर पाते मैं ना पहुचा कितने मरेंगे सब है मेरी संतान जगत में कैसे हुआ महान जगत में कैसे हुआ महान अगर मैं आज नहीं पहुचूंगा तो जैसे मेरे साथ हुआ है सब के साथ होगा इसी तरह पैसे के अभाव में दवा के अभाव में सब के बच्चे मरेंगे और इसी तरह हर बाप के पास पैसे नहीं होंगे कि वो दवा करा सके और अपने बेटे का अंतिम संसकार कर सके ये जो अगली कड़ी में गाने जा रहा हूं ये हमारी समस्त माताओं बहनों को एक शंदेश है कि अगर कोई पुरुष पती अगर महान बनता है तो वो उसमें इस्तरी का नारी समाज का बहुत बड़ा योगदान होता है बाबा साहब को भी महान बनाने वाली उनकी पत्नी रमाबाई को सारा स्रे जाता है उस माता रमाबाई को करोडो करोडो बार नमन वो रमा बाईा, साहब से क्या कहती है अंतिम संसकार करन को साhब से ये फरमाया कुछ पैसे है तो दे दो, रमा ने हाथ बढ़ाया में लेगे होता क्या है रमा की बात ये सुनकर सहब ने फपक के रोया बात तब समझी रमा ने सहब को धिरज धराया बेटे को साड़ी मिल पेटे पेटे को साड़ी मिला पेटे चली रमा समसा जगत में कैसे हुआ मान बाबा साहब बड़े होते हैं उश्मनु का बिधान मनु इसमिती लागी रोती है जिसमें शुत्रों को अचुतों को राद को दिन को बारा बजे ही घर से निकलना होता है ताकि उनकी परिछाई किसी पर न पढ़ जाए और असुद्ध न हो जाए धूकने के लिए गले में मटकी लटका दिया जाता था कमर में जाडू बाद कर चलना पड़ता था यहां तक की नारियों को भी बंदी गुलाम बना लिया गया था पति की मिर्त्य के बाद पतनी को चिता पर जिन्दा जलना होता था जिसे सती परथा नाम दिया गया था सुद्रों को धन रखने का अधिकार नहीं था अपने बच्चे का नाम रखने तक का भी अधिकार नहीं था लेकिन बाबा सहब ने 19-20 मार्च को 1927 को महाण सब्धार आंदोहल करते हैं जो पानी के लिए होता है उसके बाद 25 दिसंबर 1927 को बाबा सहब अपने साथियों के साथ उस मनु इस मृति को जलाते हैं मनु इस मृति को जलाया विध्वा का प्याह कराया पती संग चिता पे जलना सती ये प्रथा मिटाया कमर से जाडु हटाया गले से मटकी हटाया सभी को सिच्छा का हत मेरे साहब ने दिलाया सभी को सिख्षा दाहत मेरे साहब ने दिलाया बंद कर दिया साहब ने उस मनू का विधान जगत में कैसे हुआ महान इसके बाद बाबा साहब गोल में संबेलन में पहुश कर चार मांग रख देते पहला वयस्क मताधिकार दूसरा जनसंख्या के आधार पर परयात प्रतीनी धित्व तिसरा दो मत का अधिकार चोथा प्रिथक निर्वाचन छेते साहब की यह मांग सुनकर सभी बौखला जाते हैं और साहब को जान से मारने की धमकी देना शुरू कर देते हैं पर साहब साहब कह देते हैं मैं रहू या ना रहू पर मैं दलितों को सोसितों को उनको उनका हक दिल्वा कर ही मानूंगा यह सुन गांधी आमरन आंसन पर बैठ जाते हैं फिर साहब के नहीं मानने पर मनुआदी दलितों सोसितों की छोपड़ी जलाना शुरू कर देती हैं मारना पीटना इज्यत लुटना शुरू कर देते हैं तब बाबा साहब कहते हैं, जब मेरा दलित समाज ही लुट जाएगा, नहीं रहेगा, तो मैं किसके लिए लडूँगा। यह सोच बाबा साहब समझावते के लिए तयार हो जाते हैं, उनकी केवल एक मांग बयस्क मदादिकार मिलता है, सेस्तीन की जगह आरच्छन पास किया जाता है। पहले जिसके पास संपत्ती थी, पढ़ा लिखा था, वही वोट देने का अधिकारी था, पर अब 18 वर से उपर के सभी लोग वोट देने के अधिकारी हो गए, वहीं से हमारा समाज नौकरी चाकरी पाने लगा। बाबा साहब की चारों मांगे नहीं पूरी होई। आख में आशू लेकर बाबा साहब समझोते पर हस्ताक्छर करते हैं। पूना में यह समझोता दिनांग 24 सितंबर 1922 को हुआ, जिसको पूना पैक्ट नाम दिया गया। आख में आशू लेके सहब ने कलम उठाया। करके संदोस वही पर गांध की जान बचाया। जान पे खेल के अपनी सहब ने हक ये दिलाया। दलित भाई और सोशित जाके तब कुरसी पाया। I.S.P.C.S. आज बन रहा। सियम पियम परधान जगत में कैसे हुआ महान। यही से हमारा दलित सोशित समाज नवकरी हेतू कुरसी पाना सुरू हुआ। पर हमारा समाज नवकरी पाकर उस बाबा साहब को भूल जाता है। और जाकर मंदिर मस्जिद में मत्था टेकता है। यह सियम कुमार सागर धिक कारता है धिक कारता है ऐसे नवकरी वालों को ऐसे कुरसी वालों को जिसके हिर्दय में जुबा पर बाबा साहब का नाम नहीं। यह वाक्या गाने में हिर्दय रो रहा है। रोम रोम रो रहा है। आगे बाबा साहब की पत्नी रमा बाई बिमार पर जाती है बाबा साहब रो रो कर रमा से कहते हैं रामू तुम्हें जो रोग हुआ है उसके दुनिया में बहुत डाक्टर है पर मेरे समाज को जो रोग हुआ है उसका केवल और केवल मैं ही डाक्टर हूँ मुझे छमा करना पत्नी का भी इलाज बाबा सहब पैसेव समया भाव के कारण नहीं करा पाते और दिनांग 27 मई 1935 को पत्नी रमा बाई भी चल बसी इसके बाद 13 अक्टूबर 1935 को बाबा सहब सिंग्म गर्जना करते कहते हैं मैं एक हिंदू अज़ूत पैदा हुआ ये मेरे बस में नहीं था पर मैं एक हिंदू के रूप में नहीं मरूंगा ये मेरे बस में और बाबा सहब दिनांग 14 अक्टूबर 1956 को नागपुर में अपने पांच लाद अनुवाईयों के साथ बहुत घर्मर करते हैं इसके बाद दिनांग 6 अक्टूबर 1956 को सहब इस दुनिया से हमसे सबसे बिदा ले लेते हैं वो तीन बात समधा के गए वो तीन बाते क्या हैं सहब का कथन है सच्छा सिछित यवर संगठित हो जाए जान लो अपने हक को मिल के संगर्स किये जा हम को सम्मान दिया है जग में पहचान दिया है बन के बौधिष्ट ये जीवन जगत के नाम किया है बन के बौधिष्ट ये जीवन जगत के नाम किया है चाते जाते दे गए साहब हमें सफल संभिधान जगत में कैसे हुआ महान महुनगर इंदार में जन्मा एक दलित इनसान जगत में कैसे हुआ महान